हेलो गाईज, विल्कम बैक तो माई चैनल, स्पैसेफियर इंग्लिश, गाईज, अगर आप भी अपने इंग्लिश इंप्रूब करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट होने वाले हैं, आज की वीडियो आप 50 से ज्यादा से, यहाँ पी ये लड़की बोली कि, तु जानता नहीं मेरा स्टेटस क्या है, यू आर नॉट अवेर ओफ वाट माई स्टेटस इस, तु जब नाजती हो, तो तुम अपने जैसे नहीं लगती, वह अपने काम से काम रखता था, यह अपने काम से काम रखता था, तुम्हें देखने का मन कर रहा है, ऐसा लगता है कि तु नकम्मा है, और कुछ कमाता धमाता नहीं, एसा लगता है कि तु नकम्मा है, और कुछ कमाता धमाता नहीं, तब यह पुछती है कि पर तुम अंदर कैसे आई How did you even get in How did you even get in पर तुम अंदर कैसे आई How did you even get in उसे वह नहीं करना चाहिए था जो उसने किया He should not have done what he did He should not have done what he did उसे वह नहीं करना चाहिए था जो उसने किया He should not have done what he did यकिन नहीं हो रहा उसने जो किया है फिर भी उससे जगड़ा मत करना फिर भी उससे जगड़ा मत करना गैस अगर आप किसी से फाइट करते हो आप किसी से गुसा हो तब आपका फ्रेंट आपको बोल सकते है कि go easy on him यानि कि उससे जगड़ा मत करो just go easy on him just go a little easy on him फिर भी उससे जगड़ा मत करो उससे अच्छा बरताओ करो आगे देखते हैं गाईज प्लीज इस दरवाजी को खोलो और मुझे अंदर आने दो मैंने उससे इधर उदर घूमते देखा I saw him roaming here and there I saw him roaming here and there मैंने उससे इधर उदर घूमते देखा here and there, इधर उदर I saw him roaming मैंने उससे घूमते देखा here and there, इधर उदर आगे देखते हैं गाईज डेनियला, तुमको वहाँ नीचे नहीं जाना चाहिए डेनियला, you are not supposed to go down there Daniela, you are not supposed to go down there Daniela, तुमको वहाँ नीचे नहीं जाना चाहिए कभी-कभी मैं भी ताग जाग करती हूँ I sometimes like to snoop to I sometimes like to snoop to कभी-कभी मैं भी ताग जाग करती हूँ snoop का मतलब होता है गाई ताग जाग करना यहाँ पर यह बोल रहें कि I sometimes like to snoop to या आप ऐसे भी बोल सकते कि Sometimes I like to snoop to कभी-कभी मैं भी ताग जाग करती हूँ कुछ ऐसा करो जो वास्तों में उचितो Do something that's actually appropriate Do something that's actually appropriate कुछ ऐसा करो जो वास्तों में उचितो यहाँ पर यह लड़की बोले कि कभी-कभी मैं भी ताग जाग करती हूँ I sometimes like to snoop to यह किसी की बाते सुन लेती है तो बोलती है कि कभी-कभी मैं भी ताग जाग करती हूँ I sometimes like to snoop to कभी बोलती है कुछ ऐसा करें जो वास्तों में उचितो Do something that's actually appropriate Do something that's actually appropriate जो वास्तों में उचितो अपने आपको दोस्त देना बंद गरो Stop being so hard on yourself यह किसी के साथ कुछ गलत की है तो उसी के बारे में बोल दी कि मैंने ऐसा कर दिया मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था यह सा मेरी वज़ा से हुआ पश्ता रही है तब इसकी मा बोलती है कि Stop being so hard on yourself यह आप ऐसे भी बोल सकते है कि Don't be so hard on yourself यह stop being so hard on yourself अपने आपको दोस्दिना बंद करो अगर तुम मेरी जगह होती तो क्या तुम मुझ पर भरोसा करती If it were you in my place would you have trusted me If it were you in my place would you have trusted me अगर तुम मेरी जगह होती तो क्या तुम मुझ पर भरोसा करती If it were you in my place would you have trusted me तुम्ही हो जिसने मुझे धोखा दिया है अगर तुम्हारे पास ज़्यादा पैसा होता तो तुम क्या करते अगर तुम्हारे पास ज़्यादा पैसा होता तो तुम क्या करते अपने बेटे को बोल रहा है कि पता नहीं मेरी जान कौन लेगा मेरी cancer पहले लेगी या तुम्हारी हरकते लेगी I don't know if the cancer will kill me first or your crazy ideas I don't know if the cancer will kill me first or your crazy ideas पदा नहीं मेरी जान पहले कौन लेगा मेरी cancer या तुम्हारी हरकते I don't know if the cancer will kill me first or your crazy ideas crazy ideas वाने तुम्हारी हरकते आगे देखते हैं guys मैं तुम्हारी वजह से चुप रही I kept quiet because of you I kept quiet because of you मैं तुम्हारी वजह से चुप रही तुम्हें मुझे पहले ही बता देना चाहिए था You should have told me earlier You should have told me earlier तुम्हें मुझे पहले ही बता देना चाहिए था You should have told me earlier अभी बताने का कोई मतलम नहीं है there is no point in telling now there is no point in telling now अभी बताने का कोई मतलम नहीं है तुम्हें मुझे पहले बताजना चाहिए था you should have told me earlier there is no point in telling now अभी बताने का कोई मतलम नहीं है तुम्हारे लिए यहां से चले जाना ही अच्छा होगा you had better get out of here you had better get out of here तुम्हारे लिए यहां से चले जाना ही अच्छा होगा you had better get out of here मैंने अपनी जिन्दगी में कभी नहीं सोची थी कि मैं ऐसा कुछ करूँगी I never thought in my life that I would do something like this I never thought in my life that I would something like this मैंने अपनी जिन्दगी में कभी नहीं सोची थी I never thought in my life that I would do something like this यानि कि मैं ऐसा कुछ करूंगी लेकिन ऐसी परिस्तितियों में कोई क्या कर सकता है but what can one do in such circumstances but what can one do in such circumstances लेकिन ऐसी परिस्तितियों में कोई कर क्या सकता है यहां पे जिन्दगी में कभी नहीं सोची थी कि मैं ऐसा कुछ करूंगी I never thought in my life that I would do something like this लेकिन ऐसी परिस्तितियों में कोई कर क्या सकता है but what can one do in such circumstances मैं अभी नहीं जा सकता मेरे पास करने को बहुत काम है I can't go right now I have got so much work to do I can't go right now I have got so much work to do मैं अभी नहीं जा सकता I can't go right now मेरे पास करने को बहुत काम है I have got so much work to do मुझे कुछ नहीं पता, तुम्हें जाना ही होगा I don't understand anything you will have to go I don't understand anything you will have to go, मुझे कुछ नहीं पता तुम्हें जाना ही होगा I don't understand anything you will have to go अगर जो तुम कह रहे हो वो सच है, if what you are saying is true if what you are saying is true अगर जो तुम कह रहे हो वो सच है हम मुश्किल में पढ़ सकते हैं we might get into hot water we might get into hot water हम मुश्किल में पढ़ सकते हैं get into hot water का मतलब है गाइस की get into trouble यह एक इडिया में we might get into hot water हम मुश्किल में पढ़ सकते हैं या we might get into trouble या आप बोलो we might get into hot water दोनों का मतलब एक ही है यहाँ पे लड़की बोले कि अगर जो तुम कह रहे हो वो सच है if what you are saying is true we might get into hot water हम मुश्किल में पढ़ सकते हैं मैं उसकी बातों पर भरोसा नहीं करती I don't rely on what she says I don't rely on what she says मैं उसकी बातों पर भरोसा नहीं करती rely on का मतलब कि भरोसा करना I don't rely on what she says मैं उसकी बातों पर भरोसा नहीं करती मुझे नहीं पता कि यह सब कैसे हो गया I don't know how it all happened I don't know how it all happened मुझे नहीं पता कि यह सब कैसे हो गया I don't know how it all happened मुझे अकेले रहने की आदत नहीं है I am not used to being alone I am not used to being alone मुझे अकेले रहने की आदत नहीं है I am not used to being alone उसने अपनी आखें एक जंग में खो दी थी He had lost his sight in a battle He had lost his sight in a battle उसने अपनी आखें एक जंग में खो दी थी He had lost his sight in a battle एक अंधे आदमी को लूटना एक तरह का पाफ है है न That's kind of sin to rob a blind guy, isn't it? That's kind of a sin to rob a blind guy, isn't it? एक अंधे आदमी को लूटना एक तरह का पाफ है है न That's kind of a sin to rob a blind guy, isn't it? तब यह बोलता है कि अंधा है इसका मतलब यह नहीं कि वह एक संथ है Just because he's blind doesn't mean he's a saint Just because he's blind doesn't mean he's a saint अंधा है इसका मतलब यह नहीं कि वह एक संथ है Sंथ का मतलब होते है संथ just because he is blind doesn't mean he is a saint अंध है इसका मतलब यह नहीं कि वह एक संथ है अपने अनभो से कह रहा हूं I say this from my experience I say this from my experience अपने अनभो से कह रहा हूं I say this from my experience उससे मत उल्जो don't mess with him don't mess with him उससे मत उल्जो या उससे पंगा मत लो don't mess with him I say this from my experience अपने अनुभव से कह रहा हूं डोंट मेस विथ हीम उससे मत उल्जो आपने मुझे मौद के मुझे बचाया You saved me from certain death You saved me from certain death आपने मुझे मौद के मुझे बचाया Certain death का मतलब है कि जो death, जो मृत्यू निश्चित थी आपने मुझे बचाया You saved me from certain death आपने मुझे मुझे मौद के मुझे बचाया आपने मुझे मुझे मृत्यू जो निश्चित थी उससे बचाया मुझे क्या चाहते हो What do you want from me? What do you want from me? आप मुझे क्या चाहते हो Well guys, आज़के लिएटो में इतना ही जुरू बताना कैसे लगी वीडियो अच्छी लगे, रुडियो को लाइक कीजिए कॉमेंट करके ज़रू बताइए अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मैं डेली आपके लिए इसी तरीकी वीडियो बनाता हूँ कि आप इंग्लिश को इंप्रूब कर सके वेल गाइज मैं आपसे एक लिए वीडियो मिलता हूँ टेल रेंट टेक केर, कीप रैक्ट सी एंड थैंक्स वरोचिंग